आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, StudyIQ पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, ये assassination सीरीज चल रही है और आज हम बात करेंगे Anwar Sadat का जो assassination हुआ, एक दिल दहला देने वाली कहानी। आपको पता ही है कि मैं assassination ऑफ Political Leaders इन पे वीडियोस कवर कर रहा हूँ। महात्मा गांधी हो गए, इंदिरा गांधी हो गए, राजीव गांधी हो गए, Abraham Lincoln, John F Kennedy, Mujibur Rahman, इन सब का assassination मैंने कवर किया है। और आज हम बात करेंगे Anwar Sadat की। आप ये देखिए कि Anwar Sadat मतलब इतने बड़े-बड़े लोगों को असैसिनेट किया गया है, तो आम इंसानों की क्या बिसात। आप समझ रहे हैं, जब इनके पास पूरी ताकत है, सत्ता है, आर्मी है, तब भी इनको छोड़ा नहीं गया है। तो आज हम इनकी बात करेंगे, कहानी देखेंगे। वैसे आपको बता दूं, इजिप्ट का पूरा इतिहास दोस्तों मैंने कवर किया है, समझ रहे हैं, पूरा इतिहास कवर्ड है दोस्तों। सारे राष्ट्रपतियों की बायोग्राफी मैंने कवर की है दोस्तों। गमाल अब्दुल नासिर की बायोग्राफी कवर की है, Anwar Sadat की भी बायोग्राफी अवेलेबल है, होस्नी मुबारक की बायोग्राफी अवेलेबल है, अरब स्प्रिंग अवेलेबल है, फ्रेंच सब्जुगेशन, ब्रिटिश सब्जुगेशन ये भी अवेलेबल है दोस्तों। इजिप्ट पे जो, अ, बहुत सारी, अ, और भी लेक्चर्स अब तो मुझे याद भी नहीं आ रहे हैं, ठीक है, लेकिन सारे लेक्चर्स अवेलेबल हैं, आप देख लीजिएगा। मैंने बहुत सारे लेक्चर्स किए दोस्तों, अब तो याद भी नहीं रहते, ठीक है, 1500 से ऊपर हो गए लेक्चर्स। तो आज हम Anwar Sadat की बात करेंगे। तो assassination ऑफ Anwar Sadat, ये तस्वीर है, असली तस्वीर, ठीक है ना, ये देख रहे हैं ना, यहां पे ही बैठे थे और Anwar Sadat को ये जो आर्मी वाले हैं ना, इन्होंने मार दिया था, ठीक है। सिर को रिकनेक्ट मेरा फेसबुक पेज है, सिद्धांत अग्निहोत्री के नाम से मेरी फेसबुक प्रोफाइल है। दोनों ही जगह आप लेक्चर की पीडीएफ ले सकते हैं, सवाल भी पूछ सकते हैं। गौरव सर ने कमाल की किताब लिखी है, failure to triumph, StudyIQ की वेबसाइट से बुक करिए। दोस्तों StudyIQ का ऐप आ गया, प्ले स्टोर से डाउनलोड करें। और ट्विटर पे मैं आ गया हूँ, ये रही मेरी आईडी, आपको अपडेट्स मिल जाएंगी यहाँ पे। देखिए दोस्तों, कोई भी assassination सीरीज में मैं क्या कवर करता हूँ, सबसे पहले मैं बैकग्राउंड कवर करता हूं, जिस इंसान को असैसिनेट किया है उसके बारे में बताता हूं, असैसिन के बारे में बताता हूं, फिर assassination कैसे हुआ और आफ्टरमैथ, ये पांच चीजें मैं कवर करता हूं। तो अभी हम बैकग्राउंड जानते हैं। देखिए, अगर इजिप्ट की बात करें, आपको पता ही है कि 1882 से यहाँ पे ब्रिटिश थे, ठीक है। इजिप्ट जो है, जो नॉर्थ अफ्रीका में आता है, यहाँ पे हम ये देखते हैं कि ब्रिटिश ने यहाँ पे रूल किया। इजिप्शियन सिविलाइजेशन, इजिप्ट का कल्चर जो है बहुत पुराना है, पुराना, हालांकि 80% यहाँ पे मुस्लिम रहते हैं, ठीक है, बाकी क्रिश्चियंस है। 80% आबादी जो है इस समय वो मुस्लिम्स है। और कल्चर जो है इजिप्ट का, ये हजारों साल पुराना है। पिरामिड पे मैंने लेक्चर किया कि पिरामिड ऑफ इजिप्ट को बनाया कैसे गया था। सेवन वंडर्स में हमेशा शामिल, शामिल रहा है दोस्तों। इजिप्शियन सिविलाइजेशन, ये जो नील नदी आप देख रहे हैं ना, इजिप्शियन सिविलाइजेशन जो है वो पूरी यहीं से शुरू हुई, नील नदी के किनारे से। तो बहुत कमाल का इतिहास रहा है इजिप्ट का। लेकिन अठारह सौ बयासी, एटीन्थ नाइनटीन्थ सेंचुरी आते आते दोस्तों इजिप्ट में हो गया कब्जा ब्रिटिश का।
फिर दोस्तों वर्ल्ड वॉर टू शुरू हुआ। वर्ल्ड वॉर टू शुरू हुआ, खत्म हुआ, तो यहाँ पे जो कॉलोनियल कंट्रीज थी उन्होंने डीकोलोनाइजेशन स्टार्ट किया। इजिप्ट से ब्रिटिश छोड़ के गया, स्विस क्राइसिस भी हो गई थी, सब कवर्ड है दोस्तों, सब मैंने कवर किया, आप देख लीजिएगा। और अल्टीमेटली हम देखते हैं कि जब किंग फारूक को, राजा फारूक को इजिप्ट में राजा बनाया गया तो यहाँ पे आर्मी ने बोला कि ये हमको मंजूरी नहीं है, और गमाल अब्दुल नसीर ने मोहम्मद नागूब के साथ मिलके तख्ता पलट कर दिया। अब ये पूरा मैंने कवर किया दोस्तों, एक घंटे का मेरा सेशन है। गमाल अब्दुल नसीर की बायोग्राफी देख लीजिएगा, पूरी कहानी आपको पता चल जाएगी, समझ गए। तो ये हुआ, पहले राष्ट्रपति बने मोहम्मद नागूब, ठीक है, उन्नीस सौ बावन से लेकर उन्नीस सौ छप्पन तक। उन्नीस सौ छप्पन फिर उनका तख्ता पलट हो गया, गमाल अब्दुल नसीर ने कर दिया। तो गमाल अब्दुल नसीर को उन्नीस सौ छप्पन में राष्ट्रपति बनाया गया। अब इनकी बात करें दोस्तों तो ये सबसे पहले जाते थे थर्ड वर्ल्ड, ठीक है, तीसरी दुनिया चाहते थे, ना अमेरिका ना सोवियत। हालांकि सोवियत की तरफ ज्यादा झुकाव था। अगर अब्दुल नसीर की बात करें तो सोवियत की तरफ, अमेरिका की तरफ नहीं था। अरब वर्ल्ड में, ठीक है, सऊदी अरेबिया, हालांकि वो तो अमेरिका का दोस्त है, लेकिन ज्यादातर जो देश अगर मिडिल ईस्ट में देखें तो ज्यादा अमेरिका की तरफ झुकाव उनका नहीं रहता है, ठीक है, क्योंकि वो सारी प्रॉब्लम की वजह ही अमेरिका को मानते हैं। ऊपर से अमेरिका हमेशा इधर मिडिल ईस्ट में घुसा रहता है। एनीवे, वो एक अलग कहानी है, उस पर हम फिलहाल नहीं जाते हैं। तो हम ये देख रहे हैं कि इधर गमाल अब्दुल नसीर ने चौदह साल तक रूल किया। अब गमाल अब्दुल नसीर के साथ ही थे Anwar Sadat. गमाल अब्दुल नसीर के साथ ही पढ़ते थे, ब्रिटेन से पढ़ाई की, royal commission, royal academy, Anwar Sadat पढ़ाई करके लौटे। और उसके बाद हम देखते हैं कि अब्दुल नासिर के साथ ही काम किया। अब्दुल नासिर के बहुत अच्छे दोस्त थे Anwar Sadat. अब दोस्ती का इनको सिला मिला, जब नासिर को राष्ट्रपति बनाया गया तो इनको वाइस प्रेसिडेंट बनाया गया, उपराष्ट्रपति बनाया गया Anwar Sadat को, ठीक है। लेकिन दोस्तों इसमें एक चीज और है, देखिए नासिर की बात करें तो नासिर को भगवान माना जाता था इजिप्ट में। Nasser probably one of the biggest leader हैं और रहेंगे, है ना। अब तो खैर उनका देहांत हो गया, लेकिन नासिर का नाम बहुत बड़ा है, लोग उनकी पूजा करते थे, ठीक है, इबादत जब करते थे ना तब उनकी तस्वीर सामने होती थी। इजिप्ट में उनका इतना बड़ा स्टेचर था, बहुत ताकतवर लीडर थे वो, ठीक है। और वही एक ऐसे लीडर थे जो अमेरिका को चैलेंज करते थे और किसी की बात नहीं मानते थे, वो वही करते थे जो लोगों के हक में होता था। हालांकि इसमें अनवर, अगर अब्दुल नासिर की बात करें तो आप उनकी बायोग्राफी देखिएगा, उसमें मैंने बताया कि उसमें प्रॉब्लम भी हुई। तो उसी दौरान Anwar Sadat का भी उदय हुआ, Anwar Sadat को वाइस प्रेसिडेंट बनाया गया। अब हम ये देखते हैं कि जब गमाल अब्दुल नासिर का देहांत हुआ तब Anwar Sadat को राष्ट्रपति बना दिया गया, प्रेसिडेंट बना दिया गया उन्नीस सौ सत्तर में। नाइनटीन सेवेंटी में तीसरे राष्ट्रपति बने Anwar Sadat. लेकिन Anwar Sadat को बहुत ही वीक प्रेसिडेंट माना जाता था। बहुत सारे लोग, बहुत सारे लीडर्स इनकी इस प्रेसिडेंटशिप से खुश नहीं थे, ठीक है। क्यों?
एक तो Anwar Sadat जो थे वो बड़े लिबरल टाइप के थे, वो अब्दुल नासिर की तरह नहीं थे, वो अलग थे। अभी हम उनकी बात करेंगे, ठीक है। जो उनकी, जो जिसकी वजह से इनकी मौत हुई, इनका ये जो लिबरलिज्म है ये इनकी मौत की वजह बना। इन्होंने तो अच्छा सोचना चाहा, अच्छा काम किया, लेकिन लोगों को ये रास नहीं आया। अब किन लोगों का नास नहीं, रास नहीं आया? जो कट्टरपंथी थे, जो इस्लामिस्ट एक्सट्रीमिस्ट थे, ठीक है। देखिए गमाल अब्दुल नसीर ने क्या किया था, बहुत सारे कट्टरपंथियों को जेल में डाल दिया था, बहुत सारे लेफ्टिस्ट को जेल में डाल दिया था जो गमाल अब्दुल नसीर के खिलाफ आवाज उठाते थे। लेकिन Anwar Sadat जब सत्ता में आए तो उन्होंने सबको जेल से रिहा कर दिया, ज्यादातर लोगों को, सबको नहीं, ज्यादातर लोगों को जेल से रिहा कर दिया। Anwar Sadat को लगा कि हम मिल के इकोनॉमी को चलाते हैं, मिल के देश को चलाएंगे 1970 के बाद, लेकिन ऐसा हुआ नहीं, समझ रहे हैं। तो Anwar Sadat जब राष्ट्रपति बने, इनको बड़ा वीक प्रेसिडेंट माना जाता था, लेकिन जैसे जैसे वक्त आगे बढ़ा Anwar Sadat ने बता दिया कि कितने ताकतवर है वो। अपने पॉलिटिकल ओपोनेंट जो Anwar Sadat के साथ नहीं था उनको जेल में बंद करवा दिया था, समझ रहे हैं, हालत खराब कर दी थी। अब दोस्तों हम ये देखते हैं इजराइल का क्या काम है। देखिए बैकग्राउंड में दोस्तों पूरा ये इजराइल की कहानी चल रही है, पूरी इजराइल की कहानी है ये। इसी कहानी की ही वजह से Anwar Sadat को मार दिया गया। इजराइल पे मेरे 12 से 13 लेक्चर्स हैं, ठीक है। बेंजामिन नेतन्याहू की बायोग्राफी, इजराइल का पूरा का पूरा इतिहास, यासिर अराफात की बायोग्राफी, इजराइल और पैलेस्टीन में जितने ऑपरेशंस हुए हैं उन सब, बहुत सारे दोस्तों इजराइल पे लेक्चर्स, हिस्ट्री ऑफ ज्यूज, वो सब आपको पता चल जाएगा, ठीक है। मैं इसलिए बताता रहता हूं क्योंकि कमेंट बॉक्स में और फेसबुक पेज पे फिर आप, आप लोग बोलते हैं कि सर इस पे लेक्चर नहीं है, तो इसीलिए मैं लेक्चर के साथ ही बताता रहता हूं कि सब मैंने कवर किया है। देखिए 1945 में आपको पता ही है कि अरब लीग बनाया गया। ये जो अरब वर्ल्ड है, इजिप्ट हो गया, सऊदी अरब हो गया और उसके बाद ये पैलेस्टीन, इजराइल से निपटने के लिए अरब वर्ल्ड बनाया। लेकिन प्रॉब्लम यह हुई कि इस, जब 1948 में फर्स्ट अरब इजरायली वॉर हुई तो इजराइल को जीत मिली, अमेरिका का तो सपोर्ट था इजराइल को। और उसके बाद इजराइल जब भी अरब नेशन से भिड़ा हमेशा इजराइल जीता, ठीक है। सिक्स डे वॉर पे मेरा पूरा सेपरेट लेक्चर आप देखिएगा। 1967 में जब सिक्स डे वॉर हुई उसमें इजराइल जीता, और six day war Egypt, Jordan, Syria तीनों को एक साथ हराया, जिसकी वजह से इजराइल के पास ये वाला जो ट्रायंगल, सिनाई पेनिनसुला इसको कहते हैं, ये जो देख रहे हैं ना, ये इजराइल के कब्जे में आ गया, ठीक है। अब जब ये इजराइल के कब्जे में आ गया तब यहां पे जो इजिप्ट के लोग थे उनका मूड खराब हुआ। लेकिन प्रॉब्लम यह थी कि इजिप्ट और इजराइल और बाकी जो अरब नेशन है ये इजराइल से लगातार लड़ रहे थे, है ना, और जीत नहीं मिल रही थी, और इसमें ये खूनी झड़प थी, बहुत लोगों का खून भी बह रहा था। तो जब 1970 में Anwar Sadat आए, उन्होंने बोला बहुत हो गया है यार, ऐसा है अब कुछ ना कुछ करना पड़ेगा, ठीक है, ऐसे नहीं चल सकता, हम कब तक लड़ते रहेंगे। Anwar Sadat की जो पूरी पॉलिसी थी, मैंने बताया वो लिबरलिज्म, लिबरल लगते हैं एट फर्स्ट इंस्टेंस। जो उनकी पॉलिसी थी, उन्होंने ओपन डोर पॉलिसी की, अपनी इकोनॉमी को खोल दिया। Anwar Sadat जो है उन्होंने गमाल अब्दुल नासिर, नासिरिज्म को पूरा रिवर्स कर दिया। गमाल अब्दुल नासिर ने इंडस्ट्रियलाइज कर, नेशनलाइज कर दिया था, मतलब सब कुछ, सारी कंपनी जो थी वो सरकार के कंट्रोल में थी। Anwar Sadat लिबरलिज्म का मतलब क्या होता है? LPG liberalisation, privatisation, globalisation. Anwar Anwar Sadat ने अपनी इकोनॉमी खोल दी, प्राइवेट इंडस्ट्रीज आने लगी, ठीक है, प्राइवेट इंडस्ट्रीज ने इन्वेस्टमेंट शुरू कर दिया। उसके बाद नेशनलाइजेशन को कम किया, रिफॉर्म्स लाने शुरू किए दोस्तों। यहां पे औरतों को भी थोड़ा सा ज्यादा रिप्रेजेंटेशन एजुकेशन में। तो एक तरीके से Anwar Sadat जो है वो थोड़ी, वो जो है उन्हों, उन्होंने जो रिफॉर्म्स लाए उससे लोगों को मदद मिली, लेकिन बहुत लोग दुखी भी हो गए, गुस्से में भी आ गए। इसमें वो लोग थे जो ये सब नहीं चाहते थे, लेकिन इसमें सबसे बड़ा जो रोल प्ले किया वो था इजराइल के साथ समझौता, ठीक है। देखिए ऐसा है कि जब इजराइल के साथ समझौता किया है ना, वो एक टर्निंग पॉइंट था। 1978 में कैंप डेविड अकॉर्ड जो है वो इजराइल से साइन किए गए, जिसमें इजराइल ने ये वाला एरिया सिनाई पेनिनसुला इनको वापस कर दिया, पीस टॉक्स चली रही थी। अब 1978 में जब कैंप डेविड अकॉर्ड, उस समय जो अमेरिका के राष्ट्रपति थे जिमी कार्टर, वो Anwar Sadat को भी टेबल पे लेके आए और जो इजराइल के प्रधानमंत्री थे मेनाशेम बेगिन, उनको भी टेबल पे लेके आए, दोनों टेबल पे बैठ गए, ठीक है। अब दोनों ने पीस ट्रीटी साइन कर ली, दोनों ने पीस ट्रीटी साइन कर ली। अब इजराइल में तो ठीक है, सब कुछ वेलकम है, लेकिन इधर इजिप्ट में क्या चल रहा था? पहली बात तो अमेरिका से कैसे मिल गए आप, अमेरिका से हाथ कैसे मिला लिया, ठीक है। देखिए इजिप्ट में जो नासिर थे वो थोड़े प्रो सोवियत थे, लेकिन इधर जो सादत हो गए वो प्रो अमेरिकन हो गए, है ना। अमेरिका के कहने पे Anwar Sadat आ गए टेबल पे। फिर उनकी इतनी सारी पॉलिसी जो मैंने बताया, मॉडर्निस्टिक पॉलिसी, जो कि इजिप्ट का अलग उनका कल्चर है, रास नहीं आई। लेकिन सबसे बड़ी चीज ये थी कि यहां पे जो कट्टरपंथी थे वो बोल रहे थे कि आप 1940 से इजराइल के खिलाफ लड़ते आ रहे हैं और तुमने 1978 में हमारा मजाक बना के रख दिया। ये बोल रहे थे, मतलब आप एक चीज समझिए दोस्तों, उनका कहने का मतलब यही था, बोल रहे थे आप लिख मत आइएगा कहीं, ठीक है। मैं थोड़ा एंटिसिपेट भी करता हूं ताकि लेक्चर जो है वो इंटरेस्टिंग बना रहे। कहने का मतलब उनका यह था कि Anwar Sadat को उन्होंने बोला कि आप ऐसा है कि हम यहां पे इतने टाइम से लड़ रहे हैं, उन्नीस से चाल, उन्नीस सौ चालीस से लड़ रहे हैं और आप जाके इजराइल से दोस्ती कराए, मतलब ये कहां का, अभी आठ साल पहले वॉर हुआ है, ठीक है, मतलब लगातार वॉर चलता आ रहा है, वॉर ऑफ एट्रिशन, योम किपर वॉर, इतना ज्यादा हमको नुकसान हुआ है और आप जाके इजराइल से दोस्ती कराए, अब ये कहां का इंसाफ। तो लोगों की भी मन में खटकने लगे थे और ऊपर से Anwar Sadat ने जितने भी कट्टरपंथी थे ज्यादातर को रिलीज कर दिया, समझ रहे हैं। Anwar Sadat की जो बीवी है जिहान सादत, वो बताती हैं इस समय तो वो ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट है, ठीक है। तो वो बताती हैं, जिहान सादत की बात करें, कि जब Anwar Sadat ने ये पीस अकॉर्ड साइन किया था, उनके इंटरव्यू में बताया था उन्होंने, तब मुझे पता चल गया था कि अब बचने नहीं वाले, है ना। वो उनका डेथ वारंट था एक तरीके से, क्योंकि पता था कि इजिप्ट में क्या होगा। एक इंसान अपने डेथ वारंट पे ही साइन करके आया, और मुझे हमेशा डर रहता था कि ये बाहर जा रहे, जब जब ये इजराइल जाते थे, जब जब ये बाहर जाते थे तो मुझे लगता था कि वापस लौटेंगे नहीं, है ना, ये वापस नहीं आने वाले। मुझे बहुत ज्यादा डर था क्योंकि कोई ना कोई इनको मार देगा। मैं कोशिश करती थी इनको समझाने के लिए, लेकिन ज्यादा इसलिए नहीं समझाती थी कि इनका मनोबल ना गिर जाए। लेकिन ये जो था 1978 में दोस्तों, ये जो कैंप डेविड अकॉर्ड था, ये इनके assassination की वजह बना। समझ गए? अब इनको असैसिनेट किसने किया? खालिद इस्लामबोली ने। खालिद इस्लामबोली जो थे वो आर्मी में ही थे। देखिए, जो कट्टरपंथी थे, जब Anwar Sadat ने इन सबको रिलीज किया तो ये लोग क्या करते थे, अपने लोगों को आर्मी में भेजने लगे, कट्टरपंथियों को आर्मी में भेजने लगे। उसमें एक थे खालिद इस्लामबोली। खालिद इस्लामबोली जो थे वो लेफ्टिनेंट थे, और उन्होंने बकायदा पूरा प्लान बनाया कि हमको इनको असैसिनेट करना है क्योंकि इन्होंने इजराइल से दोस्ती कर ली है। समझ रहे हैं? तो ये पूरी प्लानिंग चलती है। अब सबको ये बात पता लगेगी नहीं। अगर किसी को कोई मान लीजिए Anwar Sadat का लॉयल हुआ, वो तो उनको प्लान बना देगा, लेकिन प्लानिंग जो है वो चलने लगी थी, और इससे पहले भी अटेम्प्ट्स हो चुके थे तख्ता पलट के। प्लान यही था खालिद इस्लामबोली का कि हम सबसे पहले Anwar Sadat को मारेंगे, उसके बाद क्योंकि ये सब कायरो में हो रहा है, है ना, इजिप्ट की कैपिटल है कायरो में, तो ये सब वहां पे हो रहा है, तो हम क्या करेंगे, हम जैसे ही परेड खत्म होगी, मतलब जैसे ही हम इधर Anwar Sadat को मारेंगे, वैसे ही इंपॉर्टेंट ऑफिसेस पे कब्जा कर लेंगे। और यही होता है, जैसे ही ऑफिसेस पे कब्जा किया, हो गया तख्ता पलट। तो पूरा तख्ता पलट करने की कोशिश की। अब 6 अक्टूबर का वक्त चुना गया, जो एक विक्ट्री परेड, हर साल विक्ट्री परेड के तौर पे मनाई जाती है, ठीक है। 6 अक्टूबर का वक्त चुना गया। उस दिन सुबह 3 बजे खालिद इस्लामबोली जो है वो उठ गए, है ना। इधर Anwar Sadat भी उठे परेड के लिए। Anwar Sadat ने नया सूट उस समय सिलवाया था। उनकी बीवी ने बोला कि चलो अच्छा है, बहुत अच्छा लग रहा है तुम्हारा सूट, लेकिन तुम एक काम करो, बुलेट प्रूफ जैकेट पहन लो। इससे पहले Anwar Sadat कहीं पे भी जाते थे, बहुत जान की, जान से मारने की इनको धमकियां बहुत मिल चुकी थी। जब से कैंप डेविड अकॉर्ड साइन हुआ था दोस्तों, तब से इनको जान, जान, जान से मारने की धमकियां मिल रही थी, लेकिन Anwar Sadat इन सबको इग्नोर कर देते थे। तो इनकी बीवी ने बोला, इनकी वाइफ ने बोला कि आप बुलेट प्रूफ जैकेट पहन लो, ऐसे मत जाओ। Anwar Sadat ने बोला कि नहीं, मैं, मेरा नया सूट है और उसमें मैं थोड़ा मोटा लगूंगा, है ना। तो उन्होंने बुलेट प्रूफ जैकेट ही नहीं पहनी, ये इनकी सबसे बड़ी गलती, ठीक है। परेड के लिए निकल गए, सुबह का वक्त था, परेड शुरू हुई दोस्तों, ठीक है। अब Anwar Sadat प्रेसिडेंट, सबसे आगे इनको बैठाया गया पोडियम पे, मैंने दिखाया था ना आपको साइड में।
अब ये परेड थी तो जो हथियार थे वो सेना को नहीं दिए गए थे। ज्यादा हथियार जो थे वो यहां पे अलाउड नहीं थे, क्योंकि परेड थी, किसी को भी ये नहीं पता था कि यहां पे Anwar Sadat को मार दिया जाएगा। समझ रहे हैं, सब कुछ बढ़िया चल रहा है, ऊपर से प्लेन उड़ रहे हैं, जेट फाइटर्स उड़ रहे हैं, इधर तोप आ रही है, मतलब जो डेमो था जैसा परेड में आमतौर पे होता है। अब विक्ट्री परेड में आपको पता ही है कि इजिप्ट जो है वो अपनी सैन्य ताकत दिखाएगा, तो सब कुछ बढ़िया चल रहा था। अब हम ये देखते हैं कि ट्रकों के आने का सिलसिला शुरू होता है, ठीक है। खालिद इस्लामबोली इन्हीं ट्रक, इन्हीं, इन्हीं में से एक ट्रक में छुपे थे, खालिद इस्लामबोली और उनके और चार साथी, समझ रहे हैं। Anwar Sadat की चार लेयर्स ऑफ सिक्योरिटी थी, लेकिन परेड में सब कॉम्प्रोमाइज हो गई, समझ रहे हैं। तो अभी ये एक ट्रक जब आ रही थी, जब परेड में बहुत सारी ट्रकें आ रही थी, ठीक है, वही मैंने बताया ना हथियारों को दिखाने के लिए, तो उसी एक ट्रक में खालिद इस्लामबोली छुपे थे, ठीक है। अब खालिद इस्लामबोली ने जैसे ही वो ट्रक आगे बढ़ा, बंदूक निकाली, ड्राइवर के कनपट्टी पे रखी, ड्राइवर ने ब्रेक लगाया और इतनी तेज ब्रेक लगाया था कि ट्रक पूरी तिरछी हो गई, ठीक है। उसके बाद खालिद इस्लामबोली ट्रक से नीचे उतरे, नीचे उतरे, उनके पास तीन ग्रेनेड थे, भागे वो Anwar Sadat की तरफ। अब Anwar Sadat को लगा कि ये सब पार्ट ऑफ द एक्ट है, ये भी परेड का हिस्सा है, तो उनको लगा कि वो इंसान मुझे सल्यूट करने आ रहा है। तो Anwar Sadat खड़े हुए, सल्यूट की मुद्रा, मुद्रा में खड़े हुए, सल्यूट करने ही वाले थे कि तीनों के तीनों ग्रेनेड अपने हेलमेट में छुपाया था, ठीक है, वो ग्रेनेड दिखाया नहीं था, वरना तो उनकी सिक्योरिटी फोर्सेस मार देती ना, अपने हेलमेट में छुपाया था खालिद इस्लामबोली ने। तो जैसे ही Anwar Sadat की तरफ आए, तीनों के तीनों ग्रेनेड Anwar Sadat की तरफ फेंक दिए, दो नहीं फटे, एक फट गया। और उसके बाद जो ए के फोर्टी सेवन थी खाली कर दी Anwar Sadat पे। Anwar Sadat को गोली लगी गले में और वहीं पे वो ढेर हो गए। उसके अलावा दोस्तों दस और लोग मारे गए थे, इसमें क्यूबा के एक एम्बेसडर थे, कुछ इजिप्शियन मिलिट्री ऑफिशियल्स थे, ये भी मारे गए। तीस सेकंड तक, आधे मिनट तक तो यही नहीं पता चला Anwar Sadat की आर्मी को कि हुआ क्या है, ये एकदम से क्या हो गया और कहां से अटैक हो रहा है। तीस सेकंड के बाद उनको पता चला कि Anwar Sadat को मार दिया गया है। उसके बाद फिर जवाबी कार्रवाई की गई आर्मी के द्वारा, जवाबी कार्रवाई की गई जिसमें खालिद इस्लामबोली को गिरफ्तार कर लिया गया, ठीक है, और बाकियों को अरेस्ट कर लिया गया। समझ गए? तीन लोग, चार लोग थे जिसमें एक को गिरफ्तार, एक तो मार ही दिया गया, तीन लोगों को अरेस्ट कर लिया गया। ओके, तो अब हम ये देखते हैं दो मिनट के अंदर सब हुआ, दो मिनट में एक देश की दिशा ही बदल गई, दो मिनट में काम तमाम हो गया।
अट्ठाईस लोग घायल हुए थे। अब परेड है तो और भी लोगों को, बाहर से लोगों को बुलाया गया था। आयरलैंड के डिफेंस मिनिस्टर जेम्स टुली आए थे, अमेरिका के ऑफिसर्स आए थे, ठीक है, इन सबको बुलाया गया था। और उस समय वाइस प्रेसिडेंट होस्नी मुबारक भी घायल हो गए थे। वाइस होस्नी मुबारक उस समय उपराष्ट्रपति थे। इजिप्ट में वन पार्टी रूल है, हालांकि मल्टी पार्टीज काम करती है, लेकिन वहां पे एक ही पार्टी रूल है, इसीलिए तो अरब स्प्रिंग आया था ना इजिप्ट में। अब अरब स्प्रिंग पे मेरा पूरा सेपरेट वीडियो आप देख लीजिएगा। तुरंत Anwar Sadat को अस्पताल ले जाया गया। काफी वक्त लिया डॉक्टरों ने, इलाज करने की कोशिश की, लेकिन Anwar Sadat मर चुके थे। जब इनकी वाइफ मिलने आई Anwar Sadat से, तो डॉक्टर ने बोला कि आप मत मिलिए, मैं आपसे विनती करता हूं आप मत मिलिए, बहुत बुरी हालत है। समझ गई इनकी वाइफ कि अनवर जो है वो इस दुनिया में अब नहीं रहे, इनका देहांत हो गया। देहांत हो गया। फिर उसके बाद होस्नी मुबारक को राष्ट्रपति बनाया गया। होस्नी मुबारक की बायोग्राफी मैंने रिव्यू की है, ये बीस साल तक रहे, बीस साल नहीं तीस साल तक रहे, दो हज़ार बारह तक होस्नी मुबारक का जो रूल है, एक बार सीट पकड़ ली तो छोड़ी ही नहीं। इजिप्ट में ये आम बात है, समझ रहे हैं। तो इतने दिनों तक, तीन दशकों तक होस्नी मुबारक ने इजिप्ट में रूल किया। होस्नी मुबारक की बायोग्राफी मैंने कवर की है। उसके बाद जो खालिद इस्लामबोली है, इनको पकड़ के लाया गया, मुकदमा चलाया गया और इनको गिल्टी करार दिया गया, मार दिया गया। ठीक है, he was sentenced to death, गोली मार दी गई, फायरिंग स्क्वाड ने इनको गोली मार दी अप्रैल उन्नीस सौ बयासी में। इनफैक्ट सबको गोली मार दी। लेकिन जो कट्टरपंथी थे उन्होंने खालिद इस्लामबोली को शहीद का दर्जा दिया, ये तो शहीद हुआ है, वो ही इज अ मार्टियर, और पहला मॉडर्न मार्टियर माने जाते हैं, माना जाता है खालिद इस्लामबोली। समझ रहे हैं? तो ये कहानी थी Anwar Sadat के assassination की। I hope आपको पसंद आई होगी। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing.